आज हम बनाने वाले हैं दही वाली turai ki sabji. Turai ki sabji तो आपने बहुत बनाया होगा, लेकिन आज हम एकदम नए और आसान तरीके से दही वाली turai ki sabji बनाएंगे। बहुत ही स्वादिष्ट ये सब्जी होती है। इसको आप बनाकर रोटी चावल के साथ खा सकते हैं।
नमस्कार, आप सभी के मेरे चैनल पर स्वागत है। तो चलिए हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
सब्जी बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक किलो Turai लिया है। Turai को पानी से धोकर इसका छिलका छील लिया है। अब इसे हम काटेंगे। पहले इसको हम इस तरह से दो भाग करेंगे। इस तरह से काटने के बाद अब इसे हम छोटे-छोटे पीस में काटेंगे। Turai जल्दी से गल जाते हैं, इसलिए इसे हम बहुत छोटा पीस नहीं करेंगे। इस तरह से थोड़े बड़े पीस में काटेंगे, लेकिन आप इसे जैसा चाहें अपने हिसाब से काट सकते हैं। पूरा Turai हमने काट लिया है। अब इसमें हम दही मिलाएंगे। तो पहले एक बड़े बर्तन में हम आधा cup दही डालेंगे। ये एकदम ताज़ा दही है, खट्टे बिल्कुल नहीं है। अब इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे। इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे। मसाले को दही में मिलाते हुए दही को अच्छे से फेंट लेते हैं, जिससे इसमें दही के थक्के न रहें, एकदम चिकना हो जाए और मसाले भी दही में अच्छे से मिल जाए। दही को हमने फेंट लिया है। अब इसमें हम पूरे कटे हुए Turai को डालेंगे। अब दही में Turai को अच्छे से मिला लेते हैं। वैसे तो आपने turai sabji बहुत बनाया होगा, लेकिन ये वाली सब्जी एकदम अलग तरीके के है। अगर आप इस तरीके से turai sabji बनाएंगे तो जो लोग turai sabji नहीं खाते हैं वो भी सब्जी को बहुत शौक से खाएंगे। दही में हमने Turai अच्छे से मिला लिया है। अब इसे हम साइड में रखेंगे, तब तक हम मसाले को तैयार करेंगे। पहले हम टमाटर का पेस्ट बना लेते हैं। इस जार में डालेंगे तीन कटा हुआ टमाटर। इसके बाद आठ से दस लहसुन की कलियां डालेंगे। थोड़े से कटे हुए अदरक डालेंगे। अब इसे हम पीस लेते हैं। इसमें हम पानी नहीं डालेंगे, बिना पानी के पीसेंगे। टमाटर का पेस्ट हमने बना लिया है। अब हम मसाले को भूनेंगे। तो चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर हमने कढ़ाई रख दिया है। कढ़ाई में डालेंगे तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल। तेल को पहले अच्छे से गर्म करेंगे। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच जीरा। जीरा को अच्छे से भून लेते हैं। इसके बाद एक बारीक कटा हुआ प्याज डालकर भूनेंगे। जीरा भुन गया है। अब इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। प्याज को हम चलाते हुए हल्के सुनहरे रंग में भूनेंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा प्याज को जलाएंगे नहीं, हल्का कलर चेंज होने तक भूनेंगे। प्याज हल्के सुनहरे रंग में भुन चुका है। अब इसमें हम पिसा हुआ टमाटर डालकर मिलाएंगे। इसको हम प्याज में मिला लेते हैं। जार में जो टमाटर लगे हैं इसमें हम थोड़ा सा पानी डालकर निकाल लेते हैं, जिससे जार में लगे टमाटर छूट जाएं। पानी को डालकर मिला लेते हैं। इसके बाद कुछ मसाले और डालेंगे।
अब इसमें आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर डालेंगे, आधी छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। ये तीखे नहीं होते हैं, केवल सब्जी कलर बढ़िया बनता है। अब मसाले को हम मीडियम आंच पर लगातार चलाते हुए भुनेंगे। मसाले को हमें तब तक भुनना है जब तक ये सूखे होकर तेल न छोड़ दें, लेकिन हम मसाले को चलाना नहीं छोड़ेंगे, चलाते रहेंगे और गैस को तेज़ नहीं करेंगे, मीडियम आंच पर भुनेंगे जिससे मसाले जले ना और अच्छी तरीके से भुन जाए। अब आप देख सकते हैं मसाले में से तेल अलग हो गया है, यानी कि मसाला भुन चुका है। अब इसमें तीन कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे, आधे छोटी चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे। इससे सब्जी का टेस्ट बहुत बढ़िया बनता है। हरी मिर्च कसूरी मेथी को मसाले में मिला लेते हैं। अब इसमें हम Turai को डालेंगे। जो हमने Turai में दही मिलाया था पूरे Turai को डाल देते हैं। अब इसी में स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। Turai को हम मसाले में मिलाते हुए दो मिनट तक और भुनेंगे, जिससे मसाले Turai में पूरी तरह से लिपट जाएं। तो इसको मिलाते हुए हमें दो मिनट तक और भुनना है। इसमें हम पानी नहीं डालेंगे, बिना पानी के ही इस सब्जी को बनाएंगे, क्योंकि Turai में काफ़ी पानी होता है। जब इसको हम पकाएंगे तो काफ़ी पानी छोड़ेगा, इसलिए इसमें हम पानी नहीं डालेंगे। Turai को मिलाने के बाद अब सब्जी को हम ढककर पकाएंगे। अब कढ़ाई के ऊपर हम ढक्कन लगाएंगे और सब्जी को आठ से दस मिनट तक मीडियम आंच पर पकाएंगे, लेकिन बीच बीच में सब्जी को हम चलाते रहेंगे, जिससे सब्जी कढ़ाई की तली में जले ना। लगभग पाँच मिनट बाद सब्जी को हम चला देते हैं। आप देख सकते हैं Turai कितना पानी छोड़ दिया है, सब्जी एकदम गीला हो गया है। अगर आपको ग्रेवी वाला सब्जी पसंद है तो आप इसमें थोड़ा पानी डाल सकते हैं, लेकिन हम पानी नहीं डालेंगे, ऐसे ही पकाएंगे। अभी सब्जी पूरी तरह से पके नहीं हैं तो सब्जी को हम पाँच मिनट तक और पकाएंगे। कढ़ाई को हम फिर से ढक देते हैं। पूरे दस मिनट बाद सब्जी को हम देख लेते हैं। अब ये ToraiSabji अच्छी तरीके से पक चुका है, सब्जी में से अच्छी खुशबू आ रही है। ये चावल रोटी के साथ खाने के लिए तैयार हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा हरा धनिया डालकर मिलाएंगे। ये दही वाली turai sabzi हमारी तैयार है। अब गैस को हम बंद करेंगे। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया turai sabzi हमारा बना है। इसको आप चाहें तो रोटी पराठे के साथ खाएं या फिर चावल के साथ भी खा सकते हैं। अगर आप इस तरीके से घर में turai sabzi बनाएंगे तो सभी को बहुत पसंद आएगा, क्योंकि ये सब्जी खाने में बहुत बढ़िया लगता है और बनाना भी आसान है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें।